चलिए आज एक और अपनी नई स्टूइंट से मिल बाता हूँ, नाम है परागी जेन, जिनकी All India 274 रैंक है, और इन्होंने भुपाल महनेट को आप्ट किया है, और इसको लॉक्ट भी कर दिया है, तो परागी सबसे पहले इस रैंक के लिए आपको बहुत सारी सुबकामना है थैंक यू सो मच सार, ये आप ये प्रतिक सार श्रीवम सार, इन सबकी हल्प से हुआ है और अंति तक बिल्कुर डटी रही, एमसी के लिए, और देखो आपके आंति तक की लड़ाई का आपके सामने एक रिजल्ट है इतना अच्छा तो मैं एक चीज़ चाहूँगा कि क्योंकि आपने फाइनल एर के साथ, पहले तो आप भौपाल आए, भौपाल आके जोईन किया, फिर बीज़ेश में कॉलेज को मैनेज किया, बाद में पढ़ाई की, तो जो आपकी सक्सेस स्टोरी है, सक्सेस जर्णी है मैं चाहूँगा वो आप बताएं, क्योंकि आप जिस एरिये से आएं, अक्सर क्या होता ऐसी जगों से जो छोटी जगे होती है, लोग निकलने से ही डरते हैं, पर आपने ये स्टेप फाइनल एर में रहते हुए उठाया, अपनी पढ़ाई भी की, कॉलेज को भी मैनेज कि किया और दोनों जगे परफॉर्म किया. सेनियर्स की हमारे अवर्ड सेरिमनी थी, तर उस दिन बैटके मैने सो उस दिन उनका सुनते सुनते से मुझे लगा, फील हुआ कि नहीं अगली बार मुझे यहां पर आना है, और उनके साथ साथ में अपनी स्पीच रैडी कर रही थी, उसे टाइम पर, मुझे बस ऐसा था क सेनियर्स की हमारे अवर्ड सेरिमनी थी, आप अगले साल की स्पीच तैयर कर रहे थे, कि मुझे क्या बोलना है, और देखो वो दिन भी आगया, अभी अलग बात है, कि अभी हम अवर्ड सेरिमनी थी, तु कोविट कंडिक नहीं कर पा रहा है, इसलिए मैं अभी इस बज़ इंटर्विव ऐसे कंडिक कर रहा है, पर जैसे ही सब कुछ सिचुशन सही होगी, तो अवर्ड सेरिमनी भी होगी, और जो आपका आपका जो सपना था वो पूरा वैसे अभी तो हुआ, पर एवर्ड लेते हुए पूरा होगा, तो मैं चाहूँगा कि जो आपके अंदर उस मैंने सब कुछ किया है, बहुत सारे अप्डाउंस आया थे, जब भी मैं पेपर देती थी, तो बहुत बार ऐसा होता था, कि मैंने बहुत कम स्कोर आता था, पर मुझे उस नहीं बहुत दी मोटी मोटीवेशन होता था, कि पता नहीं कैसे होगा, सेलेक्शन कैसे हो पाएग मैं, बहुत कि एक्जाम से थोड़ो दिन तक पहले भी बहुत तेंशन थी, बहुत डर लग रहा था कि कैसे होगा, पता नहीं पेपर कैसा आएगा, बस इतना फिर से दीरे अपने अपना कॉंपेटेंस आगगा थे, कि एक्जाम के देन मुझे बिल्कुल डर नहीं लगा, म मुझे बुछ नहीं लगा कि मुझे अब पेपर देरी जारी हूँ, ऐसा लग रहा था कि नहीं तो मैं रोज देती हूँ, आज भी है, जैसा भी है, बस अपना बेस्ट देकर आना है, सब जब पेपर दे रही थी, तो पेपर देखा सिंपल है, तो फिर यहीं बाति याद है आपकी कि सिंपल पेपर में ज़्यादा स्टेक्स होती है, semua से मैं कि एक चुल में क्या होता है जब तक हम प्रेशर लेते हैं जब तक हमारी परफॉर्मेस डाउन होती है जैसे आपने पेपर के पहले तक काफी प्रेशर लिया पर उसके पहले आपको रिलीव हो गया और जो एक वर्ड बहुत अच्छा बोला कि फाइनल या पेपर मतला जैसे दो काफी अच्छा फ्रेशर जाए जेसे पर्मीशन आपने कैसे लिया और कैसे आपको आपने तयार कि नहीं चैन्ड देया के बाद भूपाल आना है क्योंकि अक्सर बच्चे ऐसे में सोचते हम ड्रॉप लेंगे फिर निकलेंगे तो आपका उस समय क्या थोड़ था सर कॉलेज में हम लोगों की ऐसे ऑटनमस युनिवर्सिटी थी तो जादा कुछ प्रॉब्लम था नहीं हम लोगों ने उसे एप्लिकेशन वगेरा दे दीती तो लोगों ने बोला कि ठीक है आप लोग जा सकते हो फिर यहां आने के बाद बहुत बार इस अब लग मैंजिम हर म मुझे जाना पड़ा था पर फिर भी मैंने का कि ठीक है वे तो चलता रहता है पर मैंने यहां पर भी अपनी पढ़ाई पूरी कंटिनीव रखी दी मैंने एक दिन भी पीछ में ब्रेक नहीं लिया कभी भी ऐसा नहीं आज मननी है तो रहने देती उस ताइम भी में थोड़ करती हैं कई बार क्या होता हम ऐसे में आरे दोनों मैनेज नहीं हो रहा फट से छोड़ देते हैं कॉंटिटेक जा माल लो आप छोड़ देते तो होता कुछ नहीं आप फिर इस साल करते पर नहीं छोड़ने का रिजल्ट आज आपके सामने अचा अब कोविट के बाद आपक बुक्स वाकरा सब बुबाल पड़ी है तो लेकर तो आनी है अम लोग बुक्स वाकरा लेना आथे और चार-पाश दिन में वापिस हम लोग मनसार आगे थे और उसके बाद फिर एकदम से वही था कि सब घर में रहते थे तो एक मन नहीं लगता था ज्यादा पढ़ने में यह था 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 थो तो थी कि नहीं अभी सब यहीरा है तो इन लोग के साथ बैठो यही रहो पर फिर दीरे डिर अपने अपको मैंच क्या कि नहीं और कुछ नहीं तो पहले स्टार्ट इदेना प्रीग थोड़ा-धोड़ा टांस दिया फिर टेस्टे में लगने लग और उसके बाद फिर एंड में मैंने टेस्ट पे जादा धिहान दिया कि मितलब में पुराने टेस्ट सारे और पॉर्मने रिविजन करना और यह सब करना स्टाट कर दिया बहुत अच्छा लगा परागी आपका आपका इंटर्विव लेकि मुझे बड़ा मज़ा आया और क्योंकि आपने जो बीच में कॉलेज के साथ जो निमसेट को मैनेज किया यह अपने आप में बहुत अच्छा था जिसको प्रॉपर मैनेज किया चलिए अब आप ऐसी आगे बढ़ें और आगे भी सक्सेस्फुल रहें और जिस जगे से आप हैं वहाँ पर भी और भी अपने जूनियस को मोटिवेट करें कि समय रहते हुए अपनी लाइफ में डीशियन लें और आगे बढ़ें थैंक यू एंड अल दे बैस्त थैंक यू जावा थैंक यू